नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु थर्टी फोर प्लस है। इनका लिखना है, कब एक्सपोर्ट बिजनेस मेरा ग्रोथ करेगा, इनका एक्सपोर्ट का काम है। कब अच्छा साल रहेगा बिजनेस में जब मैं बहुत अच्छी ग्रोथ होगी। तीसरा हेल्थ, चौथा संतान। अब ये जो सब्जेक्ट है संतान, ये कभी इनको जवाब मुझसे नहीं मिलेगा क्योंकि मुझे इसका इतना ज्ञान नहीं है। चौथा सवाल है अदर इनकम कौन सी रहेगी, तो इतनी डीप में पामिस्ट्री में नहीं पता चलता कि कौन सी इनकम से, हाँ किस तरह की इनकम रहेगी, ग्रोथ रहेगी, वो आपको मैं डिटेल से सारी चीज़ें आपके जितने अवेलेबल फोटोग्राफ्स हैं उस पर मैं बताऊंगा। पिता की हेल्थ भी आपके हाथों से पता नहीं चलेगी। विदेश योग आपके हाथ में विदेश से धन प्राप्ति के योग क्लियर कट है। अब विदेश सेटलमेंट तो कहीं पर मुझे शो नहीं हो रहा है। हाँ, विदेश से धन प्राप्ति के योग जरूर आपके हाथ में है और वो ऑलरेडी आप कर भी रहे हो। इन्होंने लिखा है मेरे पिता का बहुत बड़ा, इन्होंने अच्छी वेल्थ कमाई थी, यानी इन्हों इनके पिता ने अच्छा खासा कामकाज किया था। क्या मैं उसे अच्छी ग्रोथ मिलेगी? आपके हाथ को मैंने बहुत अच्छी तरह से देखा, कई सारे फोटोग्राफ थे, बड़ी मुश्किल से एक फोटोग्राफ में एक शुभ साइन दिखी जो ग्रोथ देती है, पर उसकी साइज बहुत छोटी है। तो हो सकता है आपके पिता में बहुत बड़ी साइज हो, उसके कारण आपके जीवन में उस तरह की वेल्थ बनी हो, क्योंकि आपके शनि पर्वत पर बहुत सारे स्क्वायर दिख रहे हैं। आप जो बता रहे हो उसमें सच्चाई भी लग रही है, क्योंकि बहुत सारे स्क्वायर है, तो कई गुना पुश्तैनी जमीन जायदाद मिलने के आपके हाथ में योग है, उसमें कोई दो राय नहीं। पर आपके हाथ में जिस तरह की शुभ साइन है वो वो लेवल का ग्रोथ तो नहीं देगी, पर उतने कमजोर भी नहीं रहोगे आप। और जो ग्रोथ मिलने वाली है थोड़ी कुछ भी, यानी आम इंसान से तो आपको अच्छी मिलेगी क्योंकि वो शुभ साइन है, पर जो एक्सपेक्टेशन आप कंपैरिजन जो पिता के साथ कर रहे हो, जैसे अमिताभ बच्चन और उसके बेटे का, तो अमिताभ बच्चन जी आज भी कमा रहे, उनका पुत्र भी कमा रहा होगा, पर अमिताभ जैसा तो नहीं कमा रहा है। तो ऐसा कोई नियम कानून नहीं है जीवन में कि वो लेवल तक हम पहुंच पाए। हाँ, एक व्यवस्थित जीवन चलता रहेगा, जो जो प्लस माइनस है मैं बताते रहूंगा। एक छोटी सी शुभ साइन जरूर है, वो भी बहुत सारे फोटोग्राफ्स को छानने के बाद एक जगह पर दिखी।
पर इतनी बड़ी नहीं है। तो वो लेवल का ग्रोथ तो जो आपके जिस तरह के स्क्वायर साइन दिख रहे हैं आपके हाथ में, उतनी ग्रोथ तो मुझे आपके जीवन में फिलहाल आपने जो फोटोग्राफ भेजे उस हिसाब से नहीं है। साइनों को चेंज होते टाइम नहीं लगता, कभी बहुत बड़ी साइन आ गई तो बहुत बड़ा ग्रोथ भी व्यक्ति के जीवन में आ जाता है। पर आपके हाथ को देखकर लगता है 44 के बाद आपका जीवन थोड़ा सा अच्छी तरह से जाता दिखेगा ग्रोथ वाइज, बिजनेस वाइज। बाकी तो आपको कोई पैसे की कोई कमी है नहीं इस हाथ पर, पर जो पर्सनल लेवल पर जो ग्रोथ है बिजनेस में वो आपको 44 के बाद होती दिखेगी। पर उसमें भी किंतु परंतु है कहीं ना कहीं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये मैंने जो रिसर्च किया आपके फोटोग्राफ के हिसाब से, उसके बारे में मैं ये जानकारी आपको दे रहा हूँ। अब इस हाथ को देखें तो एक धनुषाकार शेप बन रहा है। ऐसे लोग समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। ये एक तरह से रेक्टेंगल पाम है। ऐसे लोग सेल्स और मार्केटिंग में एक्सपर्ट होते हैं, यानी सेल्स करने में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। इनका चंद्र ग्रह यहाँ से थोड़ा सा दब रहा है, तो ऐसे लोग बातें करने में ज़्यादा विश्वास करते हैं, यानी ज़्यादा बा, बातूनी होते हैं, ऐसा देखा गया है। अंगूठा काफ़ी अच्छा है, स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व होगा, फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है और सेकंड फैलेंज भी अच्छा है। लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ आप बात रख पाते होंगे, प्लस मांसल भी है, तो स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी होती है, अपने हितों की रक्षा करने वाले होते हैं इस तरह के लोग। यहाँ पर देखें तो सूर्य की उंगली से थोड़ी सी गुरु की उंगली बड़ी है, तो थोड़ा सा ईगो प्रॉब्लम भी व्यक्ति में रहता है और ये बार बार हर्ट करता है जीवन में व्यक्तिगत तौर पर, और इसके कारण कभी-कभी परिवार में भी प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं, पर व्यक्तिगत तौर पर ये काफ़ी परेशानी देता है। तो आपको इसे रोग समझना चाहिए। जब भी इस तरह की कंडीशन आपके जीवन में डेवलप हो तो उसे रोग समझकर निगलेक्ट करना सीखिए, नहीं तो आपको जीवन भर ये कचोटते रहेगा ये प्रॉब्लम। फैलेंज सारे सपाट है, प्रेस किए हुए कपड़े की तरह, तो बिजनेस माइंड भरपूर रहता है व्यक्ति में, और ये सीधी रेखा यहाँ तक नहीं पहुँच रही है। अब फैलेंज आपका मुड़ रहा है तो कहीं ना कहीं पैसा कमाने का शौक ज़्यादा रहता है ऐसे लोगों को, और ये जब लाइन यहाँ तक नहीं पहुँचती तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कहीं ना कहीं कमज़ोर रहता है। अब आपके क्लोजअप की ओर चलते हैं।
बुध पर्वत पर बहुत सारी लाइनें हैं। जब ये लाइनें होती है तो व्यक्ति सेवाभावी भी होता है, एक अच्छा हीलर भी होता है। खुद दुखी हो पर कोई दुखी व्यक्ति आ गया तो उसे बातों से हील कर सकते हैं। बिजनेस माइंडेड होता है व्यक्ति। बुध पर्वत अच्छा है तो आप में सुंदरता भी अच्छी होगी, दो चार भाषा के जानकार भी होंगे आप, या समझ में तो आती होगी। तो ये सारे फायदे आपको मिले हुए हैं और मीठी जुबान भी रहती है। तो ये सारे एडवांटेज आपके हाथ में है। अब इतने सारे फोटोग्राफ में एक हल्की सी साइन आपके हाथ में यहाँ पर दिखी मुझे, केवल यहाँ पर, और वो भी काफ़ी छोटी है। यहाँ पर एक छोटी सी फिश साइन बनी है जो आपके हाथ के परिधि में देख लीजिए, बहुत छोटी है। हो सकता है आपके पिता के हाथ में काफ़ी बड़ी हो और धन रेखा भी अच्छी खासी हो, मनी ट्रायंगल भी अच्छा खासा हो, वो हिसाब से उन्होंने ग्रोथ ज़्यादा की हो, पर आपके हाथ में केवल इतनी छोटी सी फिश साइन है। इसके अलावा तो ये ग्रोथ देती है, पर वो लेवल की नहीं जो आप, आपके जो पिता कर पाए होंगे वो लेवल की ग्रोथ नहीं मिलती। एक चीज ये, एक अच्छी सी साइन आपके हाथ में बनी हुई है, ये यश साइन, ये व्यक्ति को यश दिलाती है। ये सबसे बड़ा फायदा होता है। जैसे आप कोई एक देश में कोई एक्सपोर्ट कर रहे हो तो वहाँ से नाम सुनकर कोई दूसरे देश वाला आएगा ढूंढते ढूंढते, ये एक बेनिफिट मिलती है। कहीं गली में भी अगर दुकान हो या ऑफिस हो या कारखाना हो तो वहाँ पर भी ढूंढ ढूंढ कर आएँगे आपको, ये एक एडवांटेज है आपके हाथ में। फेम जरूर आपको प्राप्त होने वाला है। यहाँ पर स्क्वायर साइन भी बनी हुई है और उस तरह का आपके पास मल्टी सिटी का काम ऑलरेडी है ही है, और व्यक्ति अपनी आय से अधिक अच्छी तरह से रहता है, ये भी एक माइनस पॉइंट मिलता है। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले, इस तरह की फीलिंग भी आती है, पर ये मल्टी सिटी का काम भी करवाते हैं। यहाँ पर शुक्र वलय भी है आपके हाथ में, तो व्यक्ति जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है और दो दो है तो कला प्रेमी भी होंगे आप। और जहाँ आम इंसान एक हज़ार कमाता वहाँ ये लाखों कमाते। अब इनके साथ जो प्रॉब्लम है वो ग्रोथ का है, इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं है।
यहाँ पे शनि पर्वत पर देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, बहुत सारे स्क्वायर है। पुश्तैनी जमीन जायदाद का व्यक्ति को लाभ मिलता है जब यहाँ पर स्क्वायर होते हैं, तो ये एक एडवांटेज भी है आपके हाथ में। सन माउंट की ओर जाती फेट लाइन भी है, तो विदेश से धन प्राप्ति के योग भी बनते हैं जो आपके जीवन में है ही है। और यहाँ से थोड़ा सा उभार ज़्यादा है, तो व्यक्ति को सुबह उठने में अच्छा नहीं लगता। और थोड़ा सा शनि पर्वत दबा हो तो कितना भी संपन्न आदमी हो, उसे इंटरेस्ट तो भरना पड़ता ही है। इंटरेस्ट का बोझ तो उस पर रहेगा, रहेगा और रहेगा, चाहे सौ करोड़ का आसामी हो, दो सौ करोड़ का आसामी हो, उसे इंटरेस्ट का तो बर्डन रहने ही वाला है। तो ये माइनस पॉइंट रहेगा। सेकंड, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है जब शनि पर्वत दबा होता है। और कंटिन्यू फेट लाइनें बनी हुई है तो बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी। और इसके बारे में हम डिटेल में जब फेट लाइन पर आएंगे तब जानकारी देंगे। अब ये लाइन है, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति के जीवन में एक्स्ट्रा धन आता है, आम लोगों से ज़्यादा ईश्वर देता है। ये एंटेना टाइप की पोजीशन होती है, मनी रिसीविंग एंटेना। और यहाँ पर देखें तो एक इस तरह की फिश साइन बन रही है। अब इसका कोई पैसे से लेना देना नहीं है। आप छोटी मोटी राजनीति में जाना चाहो तो भी जा सकते हो, आपके पास इस तरह की सुविधा अवेलेबल है। अगर पॉलिटिक्स में भी आपका इंटरेस्ट होगा तो आपको पॉलिटिक्स में भी सफलता मिल सकती है, इस तरह के लक्षण है। और ये जो साइन है ये व्यक्ति को धार्मिक रूप से डिफरेंट सोच वाला व्यक्ति बनाती है। एक अलग सोच रहती है इनकी धार्मिकता पर, ये किसी को बता भी नहीं पाते और सामने वाला समझ भी नहीं पाता, इस तरह की सोच रहती है। अब जुपिटर माउंट डिस्टर्ब होता है जिस व्यक्ति का, तो पुरुष तो कैसे भी करके सहन करके चल जाता है, पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं जीवन में रहती है जब इस तरह का जुपिटर, इसका मैं उपाय दे दूंगा। पर ये महिला के हाथ में हो तो ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है, पर पुरुष के हाथ में हो तो ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, उसे मतभेद का सामना करना ही पड़ता है। इसका मैं उपाय दे दूंगा। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये मल्टीपल इनकम शो करती है व्यक्ति के जीवन में। और एक कंटिन्यू चलने वाली रेखा है जो कंटिन्यू प्रोग्रेस आपका दिखा रही है। पर आपका जो प्रॉब्लम है वो जीवन रेखा और धन रेखा पर है, उस पर भी मैं आऊँगा।
अंदरूनी मंगल देखे तो काफ़ी व्यवस्थित है, तो शरीर की ऊर्जा मध्यम से अच्छी रहेगी आपके पास। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है, तो जब किसी से मिलोगे तो एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत भी काफ़ी उत्तम है। इस तरह का चंद्र पर्वत व्यक्ति का विदेश से संबंध लाता ही है। आपने एक सेटलमेंट की भी बात की, ये फोर्क आपका सेटलमेंट भी चाहे तो करा सकता है, पर एग्जैक्ट उम्र नहीं पता, एकदम क्लियर कट साइने नहीं है सेटलमेंट की, पर ऐसे लोग चाहे तो कर सकते हैं सेटलमेंट, पर ये यात्राएं आपको ज़्यादा कराएगा ये फोर्क। और चंद्र अच्छा होता है, उसका परचेसिंग पावर अच्छा होता है, वैल्यू फॉर मनी परचेस करता है, विदेश से संबंध आता है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं भाती है, ये सारे और रिफाइंड सोच वाले व्यक्ति होते हैं। यहाँ पर मनी ट्रायंगल भी है जो बहुत बड़ा नहीं है, पर मध्यम टाइप का मनी ट्रायंगल है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। अब आपके शुक्र पर्वत पर देखें तो शुक्र पर्वत भी एक व्यवस्थित पर्वत है, तो व्यक्ति अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह रहता है, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रहता है, गर्मी पसंद नहीं आती, ये सारे लाभ व्यक्ति को प्राप्त होते हैं। और भविष्य में कभी ये लाइन जो दिख रही है ये कभी डार्क हो गई धागे के जैसी, तो आपका विदेश सेटलमेंट थाउजेंड परसेंट पक्का है। अगर शुक्र से निकलकर ये रेखा चंद्र तक जाती है, एक आभास हो रहा है, अगर ये लाइन है आपके हाथ में तो आपका विदेश सेटलमेंट थाउजेंड परसेंट है। पर फिर भी मैं एज बताने में असमर्थ हूँ। हृदय रेखा देखे तो ये दोनों के बीच का पार्ट और शनि पर्वत से ही शुरू हो रही है। और जब किसी व्यक्ति की शनि पर्वत से शुरू होती है रेखा, तो व्यक्ति में तीन ही गुण होते हैं। सुबह आँख खोलते ही पैसा कैसे कमाना, उस पर ध्यान जाता है। सेकंड, कामुक भावना रहती है। तीसरी चीज़ रहती है फिजिकल बनते, यानी कभी हाथ पैर उठाते। ये तीन ही मानसिकता व्यक्ति में प्राप्त होती है। और जब किसी व्यक्ति की डार्क कलर की हृदय रेखा हो तो ऐसे लोग कभी व्यक्तिगत जीवन नहीं जी पाते आनंद से। कोई ना कोई टेंस, कोई ना कोई बोझा, आपाधापी लगी रहती है। तो ये एक माइनस पॉइंट आपके हाथ में और इसका उपाय भी नहीं है। और एक दो लाइनें नीचे की तरफ चल रही है, कभी मित्रों को या सगे संबंधियों को आप हेल्प करोगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। बाकी हार्ट लाइन में कोई माइनस पॉइंट नहीं है। अब आपकी माइंड लाइन को देखें तो माइंड लाइन कंप्लीट डिस्टर्ब है अप टू यहाँ तक।
इस पीरियड तक। ये पीरियड होगा लगभग बत्तीस के आसपास तक। और उसके पहले भी देखें तो ये यहाँ से लेकर पूरा डिस्टर्ब ही चल रहा है। ये पीरियड होगा आपके जीवन का लगभग 28 से लेकर 32-33 तक ये माइंड लाइन डिस्टर्ब थी। तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं प्रेशर बना रहता है, कंसंट्रेशन नहीं लगा पाता चाहिए वैसा। और उसके बाद आपकी माइंड लाइन सुंदर होते हुए सीधी यहाँ तक चल रही है और इस माइंड लाइन को भी देखें तो ऊपर की तरफ जा रही है और यहाँ पर एक सेकंड माइंड लाइन भी तैयार हो रही है और ये भी ऊपर की तरफ जा रही है और इसका पीरियड होगा लगभग उम्र का 48 के आसपास का। यहाँ से आपके जीवन में और ज़्यादा ग्रोथ होगी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि डबल माइंड लाइन ग्रोथ ज़्यादा देती है और दोनों माइंड लाइन आपकी बुध पर्वत की ओर देख रही है। तो ऐसे लोग कोई ना कोई ऐसा हुनर होता है जो इनको पैसा कमाने में मदद करता है। अब जीवन रेखा पर देखें तो मैं आपका दूसरा फोटोग्राफ मुझे यूज़ लेना होगा, क्योंकि यहाँ पर इस पर इतनी राहु रेखा है, शो नहीं हो रही है। आपके जीवन में देखें तो एक 26 के आसपास राहु रेखा ने काटा, उसके बाद 28 के आसपास राहु रेखा ने काटा, उसके बाद 31 के आसपास बड़ी रेखा ने काटा, तो बड़ी बाधा कोई आई होगी। और उसके बाद भी देखें तो छोटी-छोटी रेखाएँ आपको काट रही है, 33, 34, और उसके बाद एक बड़ी रेखा 36 के आसपास काट रही है। एक आध साल प्लस माइनस गिन कर चलना, क्योंकि ये पामिस्ट्री है। और उसके बाद 36 के बाद 37 में एक छोटी सी रेखा है, उसके बाद 40 के आसपास है, और एक 42 और ये 43। तो लगभग 43, 44 के बाद आपका जीवन सूटेबल होता हुआ मुझे दिख रहा है। उसके बाद जीवन रेखा पर कोई राहु रेखा नहीं है। और यहाँ पर फोर्क बन रहा है, इसके बारे में मैंने जानकारी दे ही दी है आपको। अब आपकी धन रेखा के लिए वापस चलते, अब यहाँ पर आपको पहले मैं आपके बड़े फोटोग्राफ में आपकी धन रेखा दिखाता हूँ। यहाँ पर भी देखें तो ये 44 के बाद ही ग्रोथ आता हुआ दिख रहा है और उसके बीच में ऑपरेशन आपका जो फिश साइन वाला फोटो था उसमें धन रेखा अच्छी तरह से दिख रही है।
ये देखिए, यहाँ तक तो आपके जीवन में सारी धन रेखा डिस्टर्ब ही है, तो कोई ग्रोथ नाम की चीज़ ही नहीं रही होगी आपके जीवन में। और उसमें भी एक कट लगा, ये उम्र लगभग थर्टी वन के आसपास आपको कट लगा होगा। और उसके बाद आपकी धन रेखा देखें तो इतनी उत्तम नहीं है। और यहाँ से चौंतीस के आसपास से लेकर यहाँ तक समय आपके लिए अच्छा नहीं जाने वाला। और ये पीरियड होगा लगभग फोर्टी वन तक का। यहाँ आप जो अब काम कर रहे हो उससे भी यहाँ पर नुकसान आपको जाना चालू हो जाएगा। इनकम होगी पचास लाख की और उसके सामने पता चला साठ सत्तर लाख का खर्चा लगा आपको। तो ये कंडीशन आपकी रहेगी। और ऊपर, उसके ऊपर भी एक रेखा ने काटा है और ये लगभग थर्टी नाइन के आसपास इस रेखा ने काटा है। और इसके पहले भी एक थर्टी एट के आसपास भी काटा है। उसके बाद भी ये रेखा देखे तो यहाँ तक कमजोरी चल रही है और एक रेखा ने यहाँ पर भी काटा है। ये लगभग फोर्टी थ्री फोर्टी फोर में एक रेखा कट कर रही है। उसके बाद आपकी धन रेखा थोड़ी सी स्मूथ हो रही है और ये सीधी जा रही है। यहाँ से एक और इनकम डेवलप होगी और जैसे जैसे बुढ़ापा आएगा मल्टीपल इनकम आते रहेगी। पर आपकी जिस तरह की धन रेखा, स्ट्रॉन्ग धन रेखा आपके हाथ में है ही नहीं। पर फिर भी फोर्टी फोर, फोर्टी थ्री के बाद कहीं ना कहीं आपकी स्थिति थोड़ी सी अच्छी होते दिखेगी, पर यहाँ तक तो आपको संघर्ष लिखा हुआ ही है, शुभ साइन होने के बावजूद भी। और शुभ साइन की साइज भी मैंने बताई है, बहुत छोटी साइन है, तो आप कंपैरिजन करना छोड़ दीजिए। आप तो आम लोगों से ज़्यादा पैसे कमाओगे, ये गारंटी है। और इस तरह से कोई ना कोई कामकाज बीच बीच में आपको ग्रोथ देता रहेगा। और ऐसी बहुत सारी रेखाएं हैं। और ये स्क्वायर देखिए कितने सारे स्क्वायर हैं, ये पुश्तैनी ज़मीन जायदाद की और इशारा जाता है। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।